सबी दिल्ली वासियों को मेरा नमस्कार पिछले एक साल से जब से कोरोना शुरू हुआ है मैं समय समय पे आपके बीच में आके सभी तत्थियों को, परिस्थितियों को इमानदारी के साथ आपके सामने रखता रहा हूँ आपसे चर्चा करता रहा हूँ एक चीज हम लोगों ने हमेशा गांठ बांद के रखे आपको कभी गलत अथ्या नहीं दिये आपसे कभी जूट नहीं बोला जो था आपके सामने रख दिया अगर स्थिति अच्छी थी, तो भी आपको बताया स्थिति खराब थी, तो भी आपको हमने इमानदारी से बताया क्योंकि हम पहले दिन से समझ गए थे कि ये इतनी बड़ी आपदा है कि आपके साथ के बिना, जनता के साथ के बिना अकेले इस आपदा से सरकार सामना नहीं कर सकते जनता का सहयोग और जनता की सहभागिता इस पूरे संघर्ष में बेहद जरूरी है और जब तक जनता को सच नहीं बताया जाएगा, सारे तथ्थे जनता के सामने नहीं रखे जाएंगे तब तक जनता की भागिदारी सुनिश्यत करना असंभव था इसी दे हमने हर चीज आपके सामने रखी हमने टेस्ट नहीं कम होने दिये आज दिल्ली के अंदर सबसे ज़्यादा टेस्ट हो रहे हैं मैं तो यह कहूँगा कि अगर प्रती दस लाख की पॉपुलेशन पे देखा जाए तो शायद पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा टेस्ट दिल्ली में हो रहा है मैंने देखा कि कई जगों पे उन्होंने टेस्ट कम कर दिये टेस्ट कम कर दिये तो केस कमाने लग गए इस तरह से तथ्यों के साथ कई जगे हेर फेर करने की कोशिश की गई हमने ऐसा नहीं किया हमने दिली में टेस्ट कई गुणे बढ़ा दिये आज लगबग एक लाख टेस्ट दिली में डेली हो रहे हैं हमने मौत के आंकड़े आपसे नहीं छुपाए जितनी मौते होती थी हमने सब आपके सामने रखी इमानदारी से रखी अगर ज्यादा हो रही थी तो ज्यादा बताई, कम हो रही थी तो कम बताई कितने beds हैं, कितने ICU beds हैं, क्या परिस्थितियां हैं हर चीज आपके सामने इमानदारी के साथ रखे और इसी वज़े से जब भी हमने कड़े निरने लिये हमें आपका पूरा सहयोग मिला दिल्ली की जनता का पूरा सेयोग मिला मैं हमेशा कहता हूँ कि हमारी दिल्ली एक परिवार है दिल्ली के दो करोड लोग एक परिवार है और जब परिवार में कोई आपदा आती है तो सारे परिवार के लोग मिलके उसका सामना करते है अब भी हम सभी मिलके इसका सामना करेंगे, पहले भी जीत हुई थी, अब भी जीत होगी, आज दिल्ली में क्या परिस्थिती है? पिछले 24 घंटे में दिल्ली में लगबग 23,000 केस आए हैं, उसके पिछले 24 घंटे में लगबग 25,000 केस आए थे, तो पिछले 3-4 दिन से रोज हम देख रहे हैं, लगबग 25,000 के करीब केस आ रहे हैं, पॉजिटिविटी बहुत जादा बढ़ गई है, संक्रमन दर बहुत जादा बढ़ गई है, दिल्ली के अंदर अस्पतालों में उपलब्ध, बेड्स की भारी कमी हो रही है, डेली 25,000 अगर पेशेंट्स आएंगे, तो कोई भी वेवस्ता चर्मरा सकती है, डिल्ली के अंदर बेड्स की भारी कमी हो रही है, आईसिव बेड्स दिल्ली में लगबग ख़तम हो गए हैं, आज सुबह मैं एब अप पे देख रहा था, सौ से भी कम आईसिव बेड्स दिल्ली में बचतु हैं, औक्सीजन की भार कमी हो रही है कल हमने सेंट्रल गॉर्मेंट को भी लिखाया उनसे बात्चीत चल रही है परसो रात को एक हादसा होते होते बचा एक प्राइवेट हॉस्पेटल ने हमें बताया कि परसो रात को तीन बजे के करीब उनके अस्पिताल की ऑक्सीजन लगबग खतम हो गई वो बो दवाईयों की कमी हो रही है रेमडेसेविर दवाई की खासकर काफी कमी हो रही है यह सारे तथे मैंने आपको डराने के लिए नहीं बताए यह सारी परिस्थिती है और इन परिस्थितियों में हमें अब अगला कदम क्या उठाना है इस पे चर्चा करने के लिए मैंने आप बड़े पिछले साल यून में आये थी जिसमें साड़ेanimę करीब केस नानिन करेपशे गजय करुंदौल दिल्ली में साड़े आठ हजार केस आई पिछली बार तीसरी वेव में तब भी हमारा सिस्टम कॉलाप्स नहीं किया उल्टे हमने और ज्यादा अपनी तैयारियां शुरू कर दी आज 25,000 केस आएं अब दिल्ली का हेल्थ सिस्टम अपनी सीमा तक पहुँच गया है हमारा हेल्थ सिस्टम अब बहुत ज़्यादा तनाव में है मैं यह नहीं कहूंगा कि हमारा हेल्थ सिस्टम अभी कॉलाप्स किया है लेकिन आज हमारा हेल्थ सिस्टम बहुत ज़्यादा तनाव में है किसी भी हेल्थ सिस्टम के अपनी सीमाई होती है खूब नए हॉस्पिटल खोले हैं, महला क्लिनिक, पॉली क्लिनिक बनाए हैं, बहुत बड़े स्तर के उपर स्वास्त के खित्र में काम हुआ है, यही कारण है कि आज 25,000 केस के उपर भी दिल्ली का सिस्टम चल रहा है, लेकिन अब इसके बाद अगर तुरंत कुछ कठोर कद हम नहीं उठाए गए, तो यह सिस्टम कलाप्स कर सकता है, और अगर हेल्थ सिस्टम कलाप्स कर गया, तो मुझे डर है, कहीं बहुत बड़ी तरासदी नहों जाए, जैसे हम ने बताया कि कल एक अस्पताल में ऑक्सिजन बिल्कुल खतम हो गई थी, और बहुत बड़ी तरा होड़ रहे हैं, अभी तक हमने दिल्ली को उस किसम की तरासदी से बचाया है, वैसा नहीं होने लिया, आज सुबह ग्यारा बजे मेरी और एल जी साब की मीटिंग हुई, और इन सारे पहलूं के उपर, सारी परिस्थिती के उपर काफे विस्तार से बाचित होई, और उस ब लॉकडाउन नहीं लगाया, तो कहीं ऐसा नहों की बड़ी तरासदी हो जाए, हम किसी भी हालत में दिल्ली को उस परिस्थिती में नहीं ले जाना चाहते, जहां कॉरिडोर के अंदर पेशेंस पड़े हैं, सडकों पे लोग दम तोड़ रहे हैं, आज सभी परिस्थितियो को सुबह 5 बजे तक 6 दिन के लिए दिल्ली में लॉकडाउन लगाया जा रहा है, इस दौरान जाहिर है कि जो जो essential services हैं, वो जारी रहेंगी, खाने पीने की, medical विवस्थाओं की वो जारी रहेंगी, ये शादियों का सीजन है, लोगों के बड़े मुश्किल से रिष्टे बनते हैं, हम उनके रिष्टे तोड़ना नहीं चाहते, तो लोगों की शादियां संपन हो, लेकिन केवल 50 लोगों के gathering के साथ संपन हो, उसके लिए लग से पास दिये जाएंगे, इसके बारे में अभी थोड़ी देर में detailed order जारी हो जाएगा कि कौन कौन सी चीजे जारी र जाएथा, हमारे लिए निरने लेना असान नहीं था, क्योंकि मैं समझ सकता हूं कि लोगों के रोजगार खतम हो जाते हैं, लोगों की कमाई खतम हो जाती है, और खास कर सबसे गरीब तब के लिए तो यह बेहद मुश्किल होता है, जो दिहारी करके रोज कमाते हैं, उनके लिए तो बेहद मुश्किल हो जाता है पिछली बार जब देश में लॉकडाउन लगा था हमने देखा कि किस तरह बड़ी संख्या में प्रवासी मजदूर अपने गाउं जाने लगे थे उसे मैं खास तोर से हाथ जोड़ के अपील करना चाहता हूं यह चोटा सा लॉकडाउ और चोटा ही रहेगा मुझे पूरी उम्मीद है कि शायद बढ़ाने की जरूरत ना पड़े आप दिल्ली में रहिए यकीन मानिये हम पूरी मानदारी के साथ सब मिलके लड़ेंगे तो जल्दी इस मुझसिबत से छुटकारा पाएंगे मैं आपको यकीन दिलाता हूं सरका आपका पूरा खयाल रखेगी मैं हूना मुझे पर भरोसा रखिये मेरी दिल्ली के सभी नागरिकों से अपील है कि ये निरने हमने बहुत मुश्किल से लिया है आप सब लोग जानते हैं कि मैं लॉकडाउन के सक्त खिलाफ रहा हूं हमेशा से मैंने लॉकडाउन का आपके कि स्वास्त विवस्था अपनी सीमा तक पहुंच जाए तो लॉकडाउन लगाना जरूरी हो जाता है ताकि पेशेंट्स का नंबर कम हो जाए ताकि हेल्थ सिस्टम को और दुरुस्त किया जा सके ये जो छे दिन का लॉकडाउन हम लगा रहे हैं ये जो छे दिन हम इन छे दिनों के अंदर हम बहुत बड़े स्थर के उपर और दिल्ली में बेड्स की विवस्था करेंगे केंद्र से हम मदद मांग रहे हैं उनसे लगातार संपर्क में हैं केंद्र सरकार हमारी मदद भी कर रही है उसके लिए हम केंद्र सरकार के शुक्र गुजारें उनसे oxygen की विवस्था करेंगे, दवाईयों की विवस्था करेंगे, इस lockdown के समय को हम इन सब चीजों के लिए इस्तिमाल करेंगे, मेरी अब सब लोगों से गुजारिश है कि lockdown का पूरी तरह से पालन करें, घर से बाहर इस दौरान ना निकलें, पहले भी हमने कई कठिन निरने लिए और आपने मेरा पूरा साथ दिया, मुझे पूरी उम्मीर है, आज भी आप मेरा साथ देंगे, हम मिलके इसका मुकाबला करेंगे और जरूर जीतेंगे, नमश्कार. झालन करेंगे, नमश्कार.